नितेश तिवारी की रमायन को लेकर आए दन कुछ ना कुछ अपडेट्स आते रहते रिंबीर कपूर, साइपलवी और यश की इस मोवी की ओफिशल अनॉंस्मेंट भले ही ना हुई हो मगर ये प्रोजेक्ट चर्चा में बना हुआ है माल्डी स्टारर इस मोवी की कास्टिंग को लेकर एक बार फिर से खबरे चल रही है रामायन से अब हर्मन बावेजा का नाम भी जुड़ गया है अगर आप हर्मन बावेजा को भूल गये हैं तो आपके यादों को ताजा कर देते हैं यह वही है जिन्होंने प्रयंका चोपड़ा के साथ फ्यूचरिस्टिक मोवी दोहजार पच्चास से बॉलिवुड में डेबियो किया था जो मोवी नहीं चली थी एक तो पता नहीं इंडिया और फ्यूचरिस्टिक मोवी का क्या क्रॉस कनेक्शन है जो भी आकर इस मोवी में काम करता है वो बिचारा फ्लॉप स्टार की लिस्ट में ही आ जाता है अब चाहे वो हर्मन हो प्रभास या फिर टाइगर श्रॉफी क्यों नहीं हो कि ये रोल हर्मन बावेजा की जोली में जागरा है वो रावन के छोटे भायानी विभीशन का करेदार निभास सकते हैं रमन बावेजा ने हांसल महता की वेब सरी स्कूप से कमबाग किया था परिश्मा तन्ना के शो में हर्मन की परफॉर्मेंस को खूब पसंद किया गया था स्कूप में हर्मन जे सीपी हर्ष वर्धन श्रॉप के रोल में थे 2008 में डेब्यू करने वाले हर्मन को अपने आफ्टिन के लिए तारीफे पटोरने में करीब 15 साल का समय लगा ये तो राम के 14 साल के वनवास से भी लंबह रहा है और इतिफाक देखो अब ये विभीशन बन रहे हैं राम के वनवास को खतम करने के लिए दुनिया सच में कितनी छोटी है तो नितेश तेवारी के रमायन में उनकी परफॉर्मेंस कैसी होगी ये तो वग बताएगा हलाकि रमायन की कास्टिंग को लेकर अभी तक कोई भी ओफिशिल अनॉंसमें नहीं की गई है एपोस के मुताबिक नितेश तेवारी इस साल राम नौमी के मौके बर रमायन अनॉंस कर सकते हैं पास में बनने वाली इस रमायन की ऑफिशिल अनॉंसमें सतरा एप्रिल को हो सकती है आप कि इतने एक्साइड़ इस मूवी को लेकर बताएं में कॉमन सेक्षिन में आम फिर मिलेंगे बबाए बिकम अन अक्टर इन बालीवूद वट्साप ही ते 828-8500-88